प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही के दौरान गर्भवती महिलाओं को अचानक से सिर चकराने, चक्कर आने, आँखों के आगे अंधेरा छा जाने की समस्या क्यों होने लग जाती है? क्योंकि फ्रेंड्स, जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी की दूसरी या तीसरी तिमाही लगती है और इस समय जैसे कि गर्मियों का मौसम चल रहा है, आपको अचानक बेड पर बैठे-बैठे जब भी आप किचन में कुछ काम करने जाती हैं तो उस समय आपको ऐसा लगता है सारी चीजें हिल रही हैं। वॉशरूम में जब आप टॉयलेट करने के लिए जाती हैं तो आपको एकदम से चक्कर आ जाती हैं। ऐसी अगर समस्याएँ आपको दूसरी या तीसरी तिमाही के दौरान हो रही हैं तो यह किस बात का संकेत हो सकता है? क्या यह नॉर्मल है या फिर आपको होने वाले किसी खतरे का संकेत? नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नए वीडियो में, जहां पर आज का वीडियो उन महिलाओं के लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाला है जिनकी अभी हाल ही में पहली, दूसरी या तीसरी तिमाही में से कोई सी एक तिमाही चल रही है। क्योंकि फ्रेंड्स, अभी जैसे गर्मियों का मौसम चल रहा है और इस टाइम सभी जगह पर क्या है कि तापमान बढ़ा हुआ है, तो प्रेग्नेंट महिलाओं को अपनी थोड़ी ज्यादा केयर करने की जरूरत है। गर्मियों में क्या है कि आपके अंदर अगर डिहाइड्रेशन हो जाता है, पानी की कमी आ जाती है, तो इससे आपको कई सारी समस्याएं हो सकती हैं। जैसे कि अभी जिन महिलाओं को जैसे बैठे-बैठे, लेटे-लेटे या कोई काम करते समय, टॉयलेट जाते समय या फिर फ्रेश होने जाते समय अगर आपको बार-बार सिर चकराने की, चक्कर आने की, आंखों के आगे अंधेरा आने की समस्या हो रही है, तो यह किस बात का संकेत है? क्या ये नॉर्मल है या फिर आपके घर में पल रहे शिशु को होने वाली किसी समस्या का संकेत? अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो फ्रेंड्स, इसे घरेलू तरीके से आप कैसे ठीक कर सकती हैं? क्योंकि ऐसा तो है नहीं है कि गर्मियों का मौसम जैसे अभी है और आप प्रेग्नेंट हैं तो हर छोटी बड़ी समस्या के लिए आप बार-बार डॉक्टर के पास भागें, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। कुछ ऐसी चीजें भी हैं घरेलू जिन्हें अगर आप अपना सकती हैं, इन चीजों को फॉलो करती हैं, तो आपको ये जो समस्या हो रही है ना सिर चकराने, चक्कर आने की या फिर आंखों के आगे एकदम से अंधेरा छाने की, तो उससे काफी हद तक छुटकारा पाया जा सकता है। अगर आपको भी ऐसी कोई समस्या लगातार हो रही है जो कि पानी पीने के बावजूद या थोड़ा बहुत आराम करने के बावजूद भी ठीक नहीं हो रही है, तो आप वीडियो में अंत तक जरूर बने रहे, क्योंकि आज के वीडियो में आपको इस समस्या के होने के कुछ कारणों के बारे में बताऊंगी और इससे छुटकारा कैसे पाया जा सकता है, इन सारी बातों के बारे में जानने वाले हैं। वीडियो को पूरा जरूर देखें। वीडियो यूजफुल लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम जानते हैं कि चक्कर आने की समस्या प्रेगनेंसी में कब से शुरू होती है। तो देखिए, प्रेगनेंसी की पहली तिमाही जैसे ही आपकी शुरुआत हो जाती है तो आपकी प्रेगनेंसी के पहले छठवें हफ्ते से गर्भवती महिलाओं को क्या है कि सिर चकराने की, चक्कर आने की समस्या शुरू हो जाती है। क्योंकि क्या होता है कि जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी कंटिन्यू होती है, लगातार आगे बढ़ती है, तो आपका गर्भाशय बढ़ने लग जाता है।
गर्भाशय बढ़ता है तो इससे क्या है कि आपकी जो ब्लड वेसल्स हैं उन पर काफी दबाव पड़ता है और इससे क्या है कि आपके माइंड तक ठीक से ब्लड नहीं पहुंच पाता और इसी वजह से गर्भवती महिलाओं को शुरुआती दिनों में एकदम से अचानक चक्कर आने की, सिर चकराने की समस्या होने लग जाती है। इसके साथ ही प्रेगनेंसी के शुरुआती महीनों में क्या होता है कि आपको मॉर्निंग सिकनेस, उल्टी, मितली ये समस्या ज्यादा होती हैं। इसके साथ ही आपको भूख कम लगती है। इसके साथ ही आपका ब्लड शुगर क्या है कि कम हो जाता है, यानी कि लो हो जाता है, आपको भूख कम लगती है, खाने की इच्छा कम होती है। तो इससे क्या होता है कि आपके शरीर में एकदम से थकान, कमजोरी हो जाती है। यानी कि जब आपके अंदर पोषक तत्व तो नहीं जाएंगे, लिक्विड नहीं जाएगा, तो इससे क्या होगा, आपको कमजोरी फील होगी। कमजोरी फील होने पर क्या होता है, अचानक से चक्कर आने, सिर चकराने, सिर में दर्द होने की समस्या हो जाती है। तो शुरुआती दिनों में ऐसा होना नॉर्मल है, क्योंकि जैसे ही आप प्रेगनेंसी कंसीव करते हो तो आपकी बॉडी में हार्मोन्स चेंज होते हैं। हार्मोन्स चेंज होते हैं तो इसका प्रभाव आपके शरीर के सारे अंगों पर पड़ने लग जाता है। इसके साथ ही क्या होता है कि जब आपकी बॉडी में हार्मोन्स उतार चढ़ाव आता है तो इससे क्या है कि आपकी जो ब्लड वेसल्स की दीवारें होती हैं वो थोड़ी चौड़ी हो जाती हैं, जिससे आपका ब्लड प्रेशर यानी कि बीपी लो हो जाता है। और प्रेगनेंसी में बीपी लो होने पर तुरंत ही आपको आंखों के आगे अंधेरा छाने की, सिर चकराने की, चक्कर आने की समस्या शुरू हो जाती है।
होने पर है।
तो प्रेगनेंसी के शुरुआती तीन महीने तक ऐसा होना नॉर्मल है, क्योंकि आपके अंदर क्या है कि काफी सारी उथल-पुथल चल रही होती है। आपकी बॉडी हार्मोनल बदलावों को या शारीरिक जो भी बदलाव हो रहे हैं या फिर मानसिक जो बदलाव हो रहे हैं उसके लिए खुद को बैलेंस कर रही होती है, तो इससे आपको ऐसी समस्याएं हो सकती हैं। अब जानते हैं प्रेगनेंसी की दूसरी या तीसरी तिमाही के दौरान गर्भवती महिलाओं को चक्कर आने की समस्या क्यों होती है।
तो देखिए
फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी की दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान क्या होता है कि पहले की अपेक्षा गर्भवती महिलाओं के शरीर में थर्टी परसेंट ब्लड बढ़ जाता है। ब्लड वॉल्यूम जब आपका बढ़ता है तो इससे क्या होता है कि आपका जो ब्लड प्रेशर है वो एकदम से हाई हो जाता है और ऐसा होने पर आपको चक्कर और सिर चकराने की या सिर में दर्द होने की समस्याएं लगातार होती रहती है।
इसके
साथ ही जैसे पहली तिमाही में बहुत सारी महिलाओं को क्या है कि खाना जैसे वो कुछ खाती हैं तो वो खाना डाइजेस्ट नहीं होता, उल्टी हो जाती हैं या फिर लूज मोशंस हो जाती हैं। काफी सारी महिलाओं को कुछ अलग-अलग बदलाव होती हैं, जैसे खाना ठीक से नहीं पचता, उल्टी हो जाती है तो पोषक तत्व उनके शरीर में नहीं पहुंचते। इससे क्या है कि उनके शरीर में क्या है, पोषक तत्व नहीं पहुंचेंगे, लिक्विड नहीं पहुंचेगा तो खून की मात्रा कम हो जाती है। जब आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो जाती है तो उन महिलाओं को पता ही नहीं होता है कि उनके शरीर में एनीमिया की समस्या हो गई है। और ऐसी कंडीशन में क्या है कि दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान आपको लगातार सिर चकराने की या चक्कर आने की समस्या होने लग जाती है। अगर आपको भी दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान ऐसी समस्या हो रही है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए, क्योंकि प्रेगनेंसी में गर्भवती महिलाओं का जो ब्लड है वो कम नहीं होना चाहिए, यानी कि हीमोग्लोबिन कम नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कम है तो इससे क्या है आपके बच्चे की ग्रोथ और डेवलपमेंट ठीक तरह से नहीं हो पाएगा। इसीलिए ऐसा होने पर आपको तुरंत ही डॉक्टर से कांटेक्ट करना है।
अब जानते हैं अगर आपको ऐसा लगातार हो रहा है तो सबसे पहले यानी कि उसी टाइम तुरंत ही आपको कुछ घरेलू तरीके क्या अपनाने हैं, यानी वो कौन से तरीके हैं जिन्हें अपनाकर आप तुरंत ही कुछ घंटों तक या कुछ दिनों तक इससे आराम पा सकती हैं, क्योंकि ये जो घरेलू तरीके हैं वो नेचुरल है और इनके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। इनसे आपको और आपके घर में पल रहे बच्चे को किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होता है। सबसे पहले क्या करना है, देखिए अगर आपको एकदम से बार-बार चक्कर आ रहे हैं, आप बेड से खड़ी होती हैं या फिर थोड़ा सा चलने की कोशिश करती हैं, आपका सिर चकराने लग जाता है, आंखों के आगे अंधेरा सा छा जाता है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एक ही जगह पर बैठ जाना है और अपने आसपास रहने वाले किसी भी फैमिली मेंबर से बोलना है कि आपके कमरे के खिड़की और दरवाजे खोल दें, जिससे कि बाहर की फ्रेश एयर अंदर आए और आपके अंदर जो घुटन हो रही है, जो आपको एकदम से चक्कर की समस्या हो रही है, उसमें आपको आराम मिल जाए। इसके साथ ही आपको करना क्या है कि जैसे आपको चक्कर आ रहे हैं तो आपको धीरे से बैठ जाना है, अपने सिर को इधर उधर घुमाना नहीं है और आप कोशिश करें कि बाईं तरफ करवट लेकर लेट जाएं। इससे क्या होगा कि आपके माइंड तक ब्लड की मात्रा अच्छी मात्रा में पहुंचेगी और आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है जब ठीक हो जाता है तो इससे आप भी बेहतर महसूस। इसके साथ ही आपका एनर्जी लेवल अगर डाउन हो गया है, आपके थकान या कमजोरी महसूस हो रही है, तो आप थोड़े समय के बाद क्या है कि फ्रूट जूस पी सकती हैं, नारियल पानी पिए, शिकंजी पिए या फिर ठंडा पानी बार-बार पीते रहे।
करेंगे।
इससे क्या होता है कि बॉडी में क्या है कि एनर्जी आएगी, एनर्जी लेवल जब बढ़ेगा तो आपको चक्कर आने की समस्या थोड़ी कम हो जाएगी। अगर आपको लगातार ऐसी समस्या हो रही है तो आपको बार-बार खड़े नहीं होना, ज्यादा चलना फिरना नहीं है, एक्टिव नहीं रहना है।
अब जानते
हैं कि प्रेगनेंसी की दूसरी या तीसरी तिमाही के दौरान अगर आपको मॉर्निंग सिकनेस जैसे चक्कर की या सिर चकराने की समस्या लगातार हो रही है और इन तरीकों से ये ठीक नहीं हो रही है, तो फ्रेंड्स इससे घर में घर तो फ्रेंड्स इससे घर में लड़का या लड़की होने का अनुमान कैसे लगाया जा सकता है। तो देखिए काफी सारी महिलाओं की तो इन तरीकों को अपनाने के बाद ही चक्कर और सिर चकराने की समस्या ठीक हो जाती है, लेकिन काफी सारी महिलाओं के क्या है कि ये डिलीवरी होने के बाद ही ठीक होती है, क्योंकि ये प्रेगनेंसी का सिम्टम्स होता है। तो देखिए जिन महिलाओं को प्रेगनेंसी की दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान मॉर्निंग सिकनेस की समस्या ज्यादा हो रही है, उल्टी, मितली, चक्कर आना, जी घबराना, सिर चकराना, सिर में दर्द होना, ऐसी समस्या अगर आपको लगातार बनी हुई है तो फ्रेंड्स इसे घर में लड़की होने का सबसे सटीक लक्षण माना जाता है, क्योंकि ज्यादातर महिलाओं को क्या है प्रेगनेंसी के पहले तीन महीने तक ऐसी समस्याएं होती हैं, उसके बाद ही अपने आप ही ठीक हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स इस एक तरीके को, इस एक लक्षण को अपने शरीर में समझकर आप घर में लड़का या लड़की होने का भी काफी हद तक अनुमान लगा सकती हैं। उम्मीद करती हूँ यह वीडियो देखने के बाद आपको अपने लिए यूजफुल जरूर लगेगा। अगर वीडियो यूजफुल लगता है तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलें। साथ ही अभी आपको प्रेगनेंसी की कौन सी तिमाही चल रही है, आपको क्या-क्या सिम्टम्स महसूस हो रहे हैं, आप Altrasound को लेकर या सोनोग्राफी को लेकर या फिर प्रेगनेंसी के सिम्टम्स को लेकर किसी भी तरह का कोई सवाल आपके मन में है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए धन्यवाद।